जो दोस्तों मैंने आपके सामने स्क्रीन पर एक यहाँ पर यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा रखा है, ये जो दोस्तों आज की वीडियो में आपको एप्लीकेशन बताने वाला हूँ, बहुत ही शानदार एप्लीकेशन बताने वाला हूँ। क्योंकि भाई यहाँ से जो एप्लीकेशन में आपको जो फर्स्ट टाइम में आपको लिमिट दी जाती है वो दोस्तों दस हज़ार रुपये से लेकर आपको पाँच लाख रुपए तक आपको यहाँ से loan प्रोवाइड किया जाता है। वो भी दोस्तों सिर्फ आपके आधार कार्ड और दोस्तों आपके पैन कार्ड के बेसिस पर। यानी कि दोस्तों पर्सनल loan जो आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है वो दोस्तों सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर आपको यहाँ पर loan प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों जो आज की इस वीडियो में एप्लीकेशन बताने वाला हूँ भाई एकदम स्पेशल एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है। न्यू एप्लीकेशन आपके साथ में यहाँ पर होने वाली है। अगर दोस्तों आपका जो सिविल स्कोर होता है, आपका जो आधार कार्ड और पैन कार्ड होता है, और दोस्तों उसमें पैन कार्ड में आपका क्या होता है कि सिविल स्कोर वहां पर आपका यहाँ पर क्रेडिट हिस्ट्री आपकी यहाँ पर चेक की जाती है। अगर दोस्तों आपका जो सिविल स्कोर है अगर भाई आपका यहाँ पर छह सौ के आसपास है तो भी दोस्तों यहाँ से इस एप्लीकेशन से आपको दोस्तों अच्छी खासी आपको लिमिट देखने को मिल सकती है। मेरे केस में दोस्तों मेरे पास में यहाँ पर लिमिट आ चुकी है बीस हज़ार रुपये की। मैं आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ बिल्कुल अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ कैसे दोस्तों इसमें आपको अप्लाई करना है, एप्लीकेशन का यहाँ पर नाम क्या होने वाला है, पूरा प्रोसेस दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों एन बी एफ सी और R B I registered application यहाँ पर होने वाली है। बिल्कुल जेन्युइन एप्लीकेशन आपके सामने लेकर आया हूँ। भाई ये वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाली है क्योंकि दोस्तों एप्लीकेशन में जो भी लेके आता हूँ जेन्युइन एप्लीकेशन लेके आता हूँ और भाई हर एक एप्लीकेशन में से आपको यहाँ से कहीं ना कुछ ना कुछ आपको लिमिट देखने को मिलती है। भाई अगर आपको इस एप्लीकेशन से यहाँ से loan प्रोवाइड नहीं किया जाता है तो भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यहाँ पर काफ़ी सारी loan की एप्लीकेशन की आपको लिंक मिल जाएगी, जाके दोस्तों उनको आप चेकआउट जरूर कर सकते हो। तो भाई आज की वीडियो में दोस्तों मैं जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ भाई पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो भाई वीडियो का एंड तक जरूर देखना, वीडियो लाइक कर देना। अगर दोस्तों अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि दोस्तों ऐसा कंटेंट आपको हमारे चैनल पर मिलता रहता है। विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन का दोस्तों अबाउट सेक्शन ओपन कर लिया है। जैसे कि मैंने आपको सबसे पहले बता दिया कि N B F C registered application यहाँ पर होने वाली है और जो दोस्तों आपको यहाँ पर loan प्रोवाइड किया जाता है दोनों ही कैटेगरी में आपको यहाँ पर loan प्रोवाइड किया जाता है। चाहे तो आप दोस्तों सैलरीड हो चाहे आप सेल्फ एम्प्लॉय हो, दोनों ही दोनों कैटेगरी में आपको यहाँ पर loan प्रोवाइड किया जाता है। दस हज़ार रुपये से दोस्तों यहाँ पर लिमिट स्टार्ट होती है, पाँच पचास हज़ार रुपये तक दोस्तों आपको इंस्टेंट की इंस्टेंट आपको यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। अगर दोस्तों आप देखना चाहो इसके यहाँ पर एग्जाम्पल, तो भाई इन्होंने यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पर प्रोसेस बता रखे हैं कि इतने रुपए लेने पर आपके इतने रुपए चार्जेस वगैरह लग सकते हैं। जो दोस्तों आपको टर्नओवर रहने वाला है तीस दिन से लेकर दोस्तों आपका छत्तीस महीनों तक आपका यहाँ पर टर्नओवर रहने वाला है इस loan एप्लीकेशन के माध्यम से। यहाँ पर दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका पेपरलेस होने वाला है, यानी कि आपका डिजिटल प्रोसेस आपका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट रहने वाला है। जैसे कि आप सभी देख पा रहे हो तीस मिनट के अंदर अंदर आपकी जो भी लिमिट होती है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। दोस्तों यहाँ पर मिनिमम सी आपकी के वाई सी होने वाली है। थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर आधार कार्ड और पैन कार्ड आपको अपलोड करना पड़ सकता है, वो दोस्तों आप देख लीजिए। अभी मैं आपको अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। वैसे दोस्तों स्टेप बाय स्टेप मैं आपको अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। तो भाई मैं एप्लीकेशन को दोस्तों आपको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो भाई जैसे ही दोस्तों आप फर्स्ट टाइम में एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके पास में ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आपके पास में आ जाएगा।
हेलो welcome, यहाँ पर अभी मेरे पास में कुछ नहीं आ रहा है, बाकी मेरे पास में यहाँ पर मेरा नाम आ जाएगा, जैसे कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। जो भी दोस्तों आपका यहाँ पर लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके पास में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर आपको I agree पर क्लिक कर देना है। नीचे की साइड में आप देख पा रहे हो यहाँ पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। भाई जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे आपको दोस्तों यहाँ पर आपको परमिशन पर आपको टिक करना पड़ेगा, यानी कि आपको यहाँ पर परमिशन को आपको अलाउ करना पड़ेगा। कंटिन्यू पर जैसे आप क्लिक करने के बाद में आपके पास में ऐसा इंटरफेस आपके पास में आ जाता है। दोस्तों आपके पास में यहाँ पर तीन स्टेप यहाँ पर आपके पास में शो हो रहे हैं। फर्स्ट स्टेप में आपके यहाँ पर आपको loan डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर देने हैं। दूसरे स्टेप में दोस्तों आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड देना है, स्टेटमेंट आपको देना है। तीसरे स्टेप में दोस्तों आपको कम्युनिकेशन एड्रेस, आपको जो भी आपका एड्रेस होगा वो आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। और दोस्तों इसमें आपको यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की लिमिट आपको देखने को मिलेगी। नब्बे दिन का आपका टर्नओवर रहने वाला है। तीन ई एम आई आपके पास में यहाँ पर होने वाली है। भाई मैंने यहाँ पर सब कुछ अपना कंप्लीट कर दिया है, जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे। मैंने दोस्तों यहाँ पर अपना जो भी मेरा फोटो वगैरह है सब कुछ मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है, डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है। नीचे की साइड में आप देख पा रहे हो कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके पास में यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे मैं वेट कर लेता हूँ मेरे पास में ऐसा इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों ऊपर की साइड में मेरे पास में यहाँ पर आ चुका है मेरा फोटो। यहाँ पर आपको बेसिक सी डिटेल डालनी है। यहाँ पर दोस्तों अपनी ईमेल आईडी डालनी है। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पर आपको loan पर्पस डालना है, जिस पर्पस के लिए आप loan लेना चाहते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको पर्सनल डिटेल डालनी है, यहाँ पर प्रोफेशनल डिटेल डालनी है, जो भी आप यहाँ पर डालना चाहते हो वो। और दोस्तों आपके पास में नहीं है डिटेल, ये प्रोफेशनल आपकी डिटेल नहीं है आपके पास में, तो भाई आप कुछ भी डाल सकते हो, आपके पास आपको कोई भी यहाँ पर दिक्कत वाली बात है नहीं, क्योंकि दोस्तों इसमें सैलरी स्लिप आपको यहाँ पर अपलोड नहीं करनी है। तो भाई मैं यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। जैसे ही क्लिक करूँगा मेरे पास में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने डेट ऑफ बर्थ डाल दी है। यहाँ पर जेंडर में आप यहाँ पर मेल पर क्लिक कर देना है। मैरिज रजिस्ट्रेशन में आप डाल देना है जो भी आप होंगे वो। पर दोस्तों आप नीचे की साइड में आप देख पा रहे हो यहाँ पर आप डालोगे ओनर हो या फिर आप रेंटेड पर रहते हो तो दोस्तों वो डाल देंगे। जैसे भाई आप ये सब कुछ कंप्लीट कर लेते हो आपके पास में दोस्तों ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आपके पास में आ जाता है। तो भाई जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हो आपके पास में ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आपके पास में आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको ये लिमिट के लिए बोल रहा है कि आपको यहाँ पर आखिरकार लिमिट कितनी आपको आवश्यकता है, कितने रुपए की आपको आवश्यकता है। मेरे केस में दोस्तों मैं यहाँ पर अभी बीस हज़ार रुपये यहाँ पर रहने दे रहा हूँ। अगर भाई मैं इसको घटाना बढ़ाना चाहूँ तो भाई मैं इसको यहाँ पर घटा बढ़ा सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर दस हज़ार रुपये से लेके यहाँ पर पचास हज़ार रुपये तक आपको दोस्तों यहाँ पर मैं यहाँ पर अपने जो लिमिट है मेरी इसको दोस्तों यहाँ पर बढ़ा सकता हूँ। जितने रुपए की भी आपको loan की अमाउंट की ज़रूरत है उतना ही दोस्तों आप loan लीजिए, इससे ज़्यादा आप loan लेने आपका कोई फ़ायदा वैसे होना वाला नहीं है। तो भाई मैं यहाँ पर बीस हज़ार रुपये पर ही रहने देता हूँ। भाई ये एप्लीकेशन जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, इस एप्लीकेशन का दोस्तों मैं अभी आपको नाम बता देता हूँ। एप्लीकेशन का दोस्तों यहाँ पर नाम होने वाला है lend in your financial buddy loan application. यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम होने वाला है। एक बार और बता देता हूँ, lending your financial buddy loan application का यहाँ पर नाम होने वाला है। आर बी आई और एन बी एफ सी रजिस्टर्ड यहाँ पर एप्लीकेशन होने वाली है।
प्ले स्टोर पर दोस्तों आपको आसानी से मिल जाएगी। जाके दोस्तों आप एक बार चेकआउट करके जरूर देखिए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आपको यहाँ से लिमिट मिल जाए। भाई मैं एप्लीकेशन से यहाँ पर लिमिट इसलिए विड्रॉ नहीं करके दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि भाई मेरे को यहाँ पर loan की रिक्वायरमेंट ही नहीं पड़ती है। इस वजह से मैं दोस्तों यहाँ पर आपकी जो लिमिट होती है मैं उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके नहीं दिखाता हूँ आपको, और भाई नहीं उसको फाइनल स्टेप तक पहुँचा पाता हूँ। फाइनल स्टेप तक इसलिए नहीं पहुँचा पाता हूँ क्योंकि भाई यहाँ पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम देख रहे हो मेरे पास में आई है, तो भाई इसी वजह से मैं यहाँ पर फाइनल स्टेप तक नहीं पहुँच पाता हूँ, क्योंकि भाई loan एप्लीकेशन का ये नहीं पता कब किस टाइम में ये loan एप्लीकेशन आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दे पैसे को। तो भाई इसीलिए दोस्तों मैं यहाँ पर एक से दो स्टेप में यहाँ पर अभी यहाँ पर बचा के चलता हूँ। इसके बाद में दोस्तों जैसे ही मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर देता हूँ ना, जैसे कि मेरे पास में ये ऑप्शन शो हो रहा है, इसके बाद में जैसे मैं क्लिक करूँगा मेरे पास में यहाँ पर बैंक अकाउंट डालने का ऑप्शन शो हो जाएगा। जैसे ही मैं बैंक अकाउंट डिटेल डालता हूँ भाई मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए बिल्कुल रेडी है loan की एप्लीकेशन, जितने भी मेरे को यहाँ पर loan मिला है वो। भाई ये एप्लीकेशन है, मैं एक बार यहाँ पर चेकआउट करके जरूर देख सकते हो। यहाँ पर आपको दोस्तों प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, जाके दोस्तों आप डाउनलोड कर लीजिए। तो भाई आज की वीडियो में दोस्तों मैंने ये छोटी सी वीडियो थी, मैंने आपको बता दी है एप्लीकेशन का यहाँ पर नाम बता दिया है। आप दोस्तों यहाँ पर अप्लाई तो आपको ही करना है, आप ही अपने डॉक्यूमेंट दोगे तो भाई आपको अप्लाई तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। ये एप्लीकेशन थी। I hope दोस्तों ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लाइक कीजिए। अगर दोस्तों अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।